Hello everyone, welcome back to my channel. My name is Preet Tiwari और मेरे चैनल में आप लोग का बहुत बहुत स्वागत है। तो आज मैं आप लोग को बायोटिक का प्रोडक्ट मैंने मंगाया था इसको, और ये सारी की रिव्यू देने वाली हूँ आपको, और साथ में यूज करके भी दिखाऊंगी कि कौन सा कैसा है और ऑयली और ड्राई स्किन के लिए किस टाइप का आपको चूज करना चाहिए, कैसे मंगाना चाहिए और कैसे यूज करना चाहिए, इसका टेक्सचर क्या है, कितना थिक है, कितना मतलब पतला है, और सब कुछ आपको दिखाने वाली हूँ। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। इससे पहले थोड़ी छोटी सी रिक्वेस्ट, अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में लगे बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि नई नई वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप लोगों को मिल जाए। और एक और छोटी सी रिक्वेस्ट है, मेरा एक और चैनल है इंडियन यूट्यूबर preet tiwari, जिसमें मैं अपनी ब्लॉग वीडियोज डालती हूँ, तो आप उसको भी चाहें तो सब्सक्राइब कर सकते हो अगर आपको व्लॉग में इंटरेस्ट हो तो। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। बायोटिक का रिव्यू आपको बता दूं मैं और कैसे यूज करना वो भी बता दूं। ये चार चीज़ें मंगाई हैं, क्या क्या है वो मैं बताने वाली हूँ आप लोगों को। तो सबसे पहला मैं बताने वाली हूँ आपको बायोटिक का फेस वॉश है, जो कि ऑल स्किन टाइप है, bio papaya advance Ayurveda, Biotique advance Ayurveda bio papaya face wash है, फॉर ऑल स्किन टाइप है। तो किसी भी स्किन टाइप के लोग इसको यूज कर सकते हैं। और ये मुझे पड़ा था 100 रुपये में, मैंने इसको अमेजोन से परचेज किया था और इसका जो प्राइस है वो 155 रुपये है। तो ऑफर में था तो ये हमको 100 रुपये में पड़ गया था। आप भी चाहो तो ले सकते हो, अभी दिवाली सेल वगैरह चल रहा है तो आपको भी काफ़ी मतलब अच्छे रेट पे आपको मिल जाएगा ये। तो ये इस टाइप का इसका बॉक्स है, काफ़ी अच्छी पैकेजिंग में है ये, और बहुत ही पतला सा मतलब ये है, और इसके अंदर हल्के हल्के से दाने जैसे हैं, जैसे कि स्क्रब में होता है, जिससे आपका स्किन अच्छे से क्लीन हो जाएगा और बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा आपको। तो इसको मैं यूज करके भी दिखा देती हूँ। मैंने अभी फेस को मतलब कुछ भी नहीं लगाया वगैरह है, तो मैंने सोचा इसको यूज करके भी आपको साथ साथ में दिखा दूँ ताकि आपको पता चल जाए। इसमें झाग वगैरह बिल्कुल नहीं बनता है, जो कि स्किन के लिए बहुत अच्छा है। झाग वाली चीज़ें स्किन को डैमेज करती हैं, जैसे अंदर तक स्किन के अंदर अब्जॉर्ब होती हैं, फिर स्किन में ड्राइनेस आने लग जाता है, झुर्रियाँ आने लग जाती हैं। बट इसमें ऐसा कुछ है नहीं, बस ये दाने दाने से है और बहुत ही अच्छा है। तो आप इसको यूज कर सकते हो और आपकी स्किन को हार्म भी नहीं करेगा, बहुत ही अच्छा है ये। इसको कम से कम 15-20 दिन से हम लोग यूज कर रहे हैं और बहुत अच्छा रिजल्ट मिल रहा है, इसलिए मैंने सोचा कि आप लोग के साथ इसको शेयर किया जाए। तो इसको इस तरीके से जैसे आप स्क्रब करते हो सिंपली वैसे ही यूज कर सकते हो। ये ऑयली स्किन पे भी बहुत अच्छा रहेगा। मेरी स्किन ड्राई है, ये मेरी सिस्टर इन लॉ के लिए मंगाया गया है और उनका स्किन ऑयली है, उनको बहुत अच्छा रिजल्ट मिल रहा है, बहुत अच्छा इफेक्ट आ रहा है उनके चेहरे पे। तो आप भी अगर आपकी ऑयली स्किन है तो आप ये सारी चीज़ें यूज़ कर सकते हो। ड्राई है तो भी आप ये फेस वॉश यूज़ कर सकते हो। सारी चीज़ों का रिव्यू दे ही रही हूँ तो आप अच्छे से देख लो।
तो ये मैंने यूज कर लिया है, मैं इसको ड्राई कर लूँगी। मैं अभी आप बाथरूम में यूज करोगे तो आप अच्छे से क्लीन कर पाओगे, बट मैं यहाँ पे वीडियो बनाने के लिए मैं रूम में बैठी हुई हूँ, तो मैं मग में पानी लेके बैठी हूँ और हैंकी से मैं इसको क्लीन कर ले रही हूँ। सेकेंड जो है वो टोनर है। ये नॉर्मल टू ऑयली स्किन के लिए है, ड्राई स्किन वाले इसे यूज ना करें। अगर आपकी स्किन ड्राई है तो आप हनी वाला यूज कर सकते हो, हनी वाला बहुत अच्छा रहेगा ड्राई स्किन के लिए। और डार्क स्पॉट्स से भी हनी से डार्क स्पॉट्स भी धीरे धीरे क्लियर होते हैं, और जो आपकी स्किन पे झुर्रियाँ होती हैं वो भी क्लियर होता है। तो आप घर में भी हनी का पैक बना के यूज कर सकते हो अगर आपकी स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई है तो। अदरवाइज आपको कोई टोनर वगैरह चाहिए तो अगर ड्राई स्किन है तो आप हनी वाला यूज कर सकते हो, हनी और कुकुम्बर वाला। ये मुझे मिला था 119 रुपये में और ये इसका प्राइस है 175 रुपये। तो सेल का टाइम चल रहा है तो आप यूज करोगे तो आपको ये ऑफर में मिल जाएगा। और अगर आपको लिंक चाहिए तो आप कमेंट करके बताना, मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगी। ओके, तो ये है Himalaya waters for normal to oily skin. तो मेरी स्किन बहुत ड्राई है तो मैं अभी इसको यूज नहीं करूँगी। मैंने अपने लिए भी मंगाया हुआ है जो कि मैं अभी आपको दिखा देती हूँ। दिखाइएगा वो वाला टोनर। तो ये मैंने मेरी सिस्टर इन लॉ के लिए, क्योंकि उनकी स्किन ऑयली है तो ये ऑयली स्किन के लिए मैंने अपने लिए ग्रीन टी का मंगाया था, नेचुरल न्यूट्री ग्लो का है। ये भी बहुत अच्छा है, मेरे स्किन पे बहुत अच्छा रिजल्ट, मतलब इसका बहुत अच्छा वर्क कर रहा है। मेरे डार्कनेस भी, आपने पहले की वीडियो देखी होंगी तो काफ़ी ज़्यादा डार्क सर्कल मेरे चेहरे पे दिख रहा है। इससे मेरा 50% तक डार्क सर्कल ख़त्म हो गया और मैं इसको देखिए मैंने हाफ यूज भी कर लिया। तो आप चाहो तो ये न्यूट्री ग्लो का, अगर आपको डार्क स्पॉट्स है, डार्क सर्कल है, आपकी स्किन बहुत ड्राई है तो आप ये यूज कर सकते हो। तो मैंने ये वाला मंगाया है, ये बायोटिक का टोनर है, ऑयली स्किन के लिए है। अगर आपका ड्राई स्किन है तो आप कुकुम्बर वाला यूज कर लीजिएगा। फेस वॉश के बाद आपको स्क्रब यूज करना है। तो स्क्रब है ये वाला टेन रिमूवल है, टेन रिमूवल बायोटिक का स्क्रब है। ये मुझे पड़ा है, ये 120 रुपये में मुझे मिला है और इसका प्राइस यहाँ पे लिखा हुआ है 199। ओके, तो जल्दी से अगर आपको चाहिए तो जाके ले सकते हो। मैं इसको भी अप्लाई करके दिखा दे रही हूँ। ये इस तरीके के पैकेजिंग में आया है, इतना बड़ा इसका डिब्बा है। ज़रा सा लेना है, ज़्यादा लेने की ज़रूरत नहीं है, इतने से भी आपका काम हो जाएगा। स्किन को पहले अच्छे से गीला कर लीजिए, चाहे आप साथ में ही पानी ले सकते हो इसके। वैसे भी स्क्रब आपको हफ्ते में 1 से 2 बार कर लेना चाहिए।
बहुत अच्छा ग्लो है इसका और टेन रिमूवल भी है ये, तो आपकी स्किन पे जितना भी टेन होगा, डर्ट होगा, जो आपके ब्लैकहेड्स होते हैं उसको रिमूव करने में काफ़ी हेल्प करेगा। facial विद बायोटिक रिव्यू आज आपको पता चल गया। सारी चीज़ें आपको डेली यूज नहीं करनी, डेली यूज में आपको सिर्फ टोनर और क्रीम इसका रखना है। स्क्रब आपको हफ्ते में एक बार लीजिए, या फिर बहुत ज़्यादा आपका स्किन ऑयली है तो आप 2 बार भी ले सकते हो। स्क्रब को कभी भी आंखों के ऊपर नहीं अप्लाई करना चाहिए। तो इसको भी मैं क्लीन कर लेती हूँ। तो इसको 5 मिनट तक मसाज करना है, उसके बाद से आप इसको भी क्लीन कर दीजिए एकदम हल्के हाथों से, ज़्यादा जोर से नहीं रगड़ना है। वैसे आपको कोई भी स्क्रब हो आपके पास वो यूज कर सकते हो। मैं यहाँ पे बायोटिक का रिव्यू कर रही थी तो मैंने इसका ही यूज किया है। तो ये मैंने क्लीन कर लिया, आप देख सकते हो कितना अच्छा ग्लो दिख रहा है एक ही बार में। फिर आपका थर्ड स्टेप है टोनर का। तो मैंने यहाँ पे बायोटिक वाला टोनर नहीं यूज कर रही हूँ, आप बायोटिक का ले सकते हो अगर आपकी ऑयली स्किन है तो। मैं यहाँ पे न्यूट्री ग्लो का ग्रीन टी वाला टोनर यूज कर रही हूँ। ओके, इतना आप स्किन के मसाज के लिए यूज कर सकते हो। उसके बाद ये मसाज क्रीम है और जो इसका ग्रीन टी का टोनर है, हल्का सा मतलब इसमें जलन टाइप का होता है, लेकिन इससे कोई डरने की बात नहीं है। ये फिर थोड़ी देर में आपका रिलैक्स हो जाएगा। स्किन का जो भी डर्ट वगैरह होता है उसको ये क्लीन करता है, उसके लिए थोड़ा सा जलन जलन सा फील होता है, फिर ठीक हो जाता है थोड़ी देर में ही। ओके, तो ये बायोटिक का क्रीम मैं यूज करने वाली हूँ, ये मेरा लास्ट स्टेप है। तो आप इसको क्रीम और टोनर आप डेली बेस पे यूज कर सकते हो। बाकी सारी चीज़ें आप cream, toner and face wash आप डेली बेस पे यूज कर सकते हो, लेकिन जो स्क्रब है उसको आपको डेली यूज नहीं करना है। इसको आपको कम से कम हफ्ते में एक बार यूज कीजिए, क्योंकि जो स्क्रब होता है वो आपकी स्किन से डेड स्किन वगैरह निकालता है और जो भी डर्ट वगैरह होता है वो उसको क्लीन करता है। तो अगर आप डेली स्किन का स्क्रब करोगे तो आपकी स्किन ड्राई पड़ने लग जाएगी, फिर झुर्रियाँ आ जाएगी अगर डेली करते हो तो। अगर आपकी ऑयली स्किन है तो आपकी चॉइस आप कर सकते हो, लेकिन ड्राई स्किन है तो आप हफ्ते में एक बार करिए। ऑयली स्किन वालों को भी मैं एडवाइस करूँगी कि आप हफ्ते में 2 बार करिए, उससे ज़्यादा नहीं करना। ओके, क्रीम इसका मैंने इसका रिव्यू नहीं किया। Biotique advance Ayurveda whitening and brightening cream है ये। ओके, हाँ, जो पिगमेंटेशन होती है, जैसे आपकी स्किन कहीं बहुत ज़्यादा गोरी, कहीं ज़्यादा, कहीं पैचेस वगैरह होते हैं, ब्लैक हो जाते हैं, वाइट हो जाते हैं, उसको ठीक करने के लिए होता है और आपकी स्किन को इवन टोन देता है, इक्वल दिखता है पूरा फेस आपका, तो उसके लिए ये क्रीम बहुत अच्छा रहेगा, तो आप इसको यूज कर सकते हो।
पिगमेंटेशन हटाने के लिए, पिगमेंटेशन हटाने।
ये मुझे ये इसका प्राइस है 199, ये मुझे मिला था 130 में। ओके, तो सारी चीज़ों का रिव्यू मैंने लगभग कर दिया। जब आप इसको फेस पे अप्लाई करते हो तो बहुत ही अच्छा कूलिंग सा इफेक्ट आता है, बहुत ठंडा ठंडा फील होता है, जो कि आपकी स्किन के लिए बहुत अच्छा है। जैसे कि आप बर्फ़ लगाते हो तो आपकी स्किन धीरे धीरे अच्छी होने लग जाती है, जो टाइट होने लग जाती है। इसी तरह इसमें थोड़ा सा मिंट इफेक्ट है, कूलिंग इफेक्ट है, जो कि बहुत अच्छा फील होता है, ठंडा ठंडा सा फील होता है और आपकी स्किन को इवन टोन देने के लिए बेस्ट है। मुझे जितना तक पता था मैंने बता दिया। तो I hope आप लोग को आज की वीडियो हेल्पफुल लगी हो। आपको क्रीम लगा के ऐसे ही छोड़ देना है, हल्का सा मसाज करके। तो आज का वीडियो हो गया बायोटिक फेस प्रोडक्ट का रिव्यू एंड मसाज कैसे करना है, क्लीनअप कैसे करना है। आप इस तरीके से आप क्लीनअप भी कर सकते हो, मसाज भी कर सकते हो। ये जो लास्ट वाला स्टेप है ये क्रीम है, इससे मसाज कर लेंगे, बाकी ये सारा क्लीनअप के लिए बेस्ट है। तो ये सारी चीज़ों से आप अपना फेस का क्लीनअप कर सकते हो। आप डेली तौर पे मैंने कितनी बार बता दिया, face wash, toner and cream आप यूज कर सकते हो डेली बेसिस पे। स्क्रब आप डेली यूज ना करें। ओके, तो I hope अब वीडियो आपको हेल्पफुल लगी हो और अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दे, शेयर कर दे, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन पे प्रेस जरूर कर लीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा ताकि मैं और भी अच्छी अच्छी वीडियो आप लोग के लिए लेकर आ पाऊँ। Thanks for watching, love you all, take care. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। अपना ख्याल रखिए, मुझे ऐसे सपोर्ट करते। Bye bye.